हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब लोग? बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे। चलिए आज हम बनाते हैं समोसे मैट वाली। मैट वाली समोसा बनाने के जो जो इंग्रेडिएंट्स ले लिया हमने बता देते हैं। तो सबसे पहले स्वागत करते हैं हमारे नई और पुराने फ्रेंड लोग को स्वागत है। तो हमने उबल के आलू ले लिया तीन आधा किलो और इन्हें छील के छोटे छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं आप, मैश भी कर सकते हैं। और मैंने एक टुकड़ा अदरक ले लिया दो इंच करीब और एक मुट्ठी भर मैंने लहसुन लिया और हरी मिर्ची खूब सारे ले लिया। तो चाहे तो आप लाल मिर्ची डाल सकते हैं, नहीं तो ना डालें, आपकी पर डिपेंड करता है। और मटर ले लिया, पीनट ले लिया, कच्चे हैं सब कुछ, भूनना है मेरे को पीनट को और कूट के दरदरा सा ले लेंगे और अदरक और लहसुन को भी हमने कूट के ले लेंगे। और मैदा एक कटोरी ढाई सौ ग्राम करीब और डेढ़ सौ ग्राम करीब आटा ले लिया और सौ ग्राम करीब मैंने लिया यहाँ पर सूजी। सूजी ना भी डाले तो बन जाएगा, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। और ये ऑयल है, बाकी अजवाइन कलौंजी हम डालेंगे। आटा गूंदते के टाइम में आटा को अच्छी तरह छान के एक बार ले ले कटोरी में। तो और भी विशेष विशेष कुछ डालेंगे मसाला में तो हम बता देंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने शुरू करते हैं डो लगाना। तो हमने मैदा ले लिया पहले एक कटोरी। आप कोई भी कप में, कटोरी में, ग्लास में मेजर कर सकते हैं। और सूजी डालते हैं इसलिए क्रिस्पीपन थोड़ा ज़्यादा आए, नहीं तो सूजी की जगह में आप बेसन भी डाल सकते हैं। तो हल्का सा हम ऑयल डालेंगे और नमक डालेंगे आटे में एक चम्मच करीब, क्योंकि नमकीन थोड़ा अच्छी तरह होना चाहिए। और हमने आधी चम्मच करीब कलौंजी को डाल दिया इस तरह। कलौंजी जो है ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। और एक चौथाई चम्मच करीब मैं डाल रही हूँ हमारे अजवाइन। अजवाइन बोलते हैं कई जगह में, हर एक चीज़ की अलग अलग नाम होती है, तो हम इनमें अच्छी तरह गूंथ लेंगे इस तरह। और हम ऑयल भी डालेंगे एक कड़छी करीब, जैसे सब्जी जो सर्व करते हैं उसी में हम कड़छी एक कड़छी नाप के ले लिए हैं। तो चलिए हम अभी इनको अच्छी तरह ना इस तरह आटा गूंदने के जो ट्रिक है वो हम बता देते हैं। इस तरह पहले मुट्ठा बना लीजिएगा। मुट्ठी में अगर इस तरह ऑयल ठीक ठीक लग रहा है तो आपको और ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरह ना थोड़ा सा मसल के हमने अगर मेरा तो इस तरह हम सारे आटे को इस तरह कर लिया है। अब देख सकते हैं आटे जो है ना मुट्ठी बन रहा है, इसका मतलब आटे जो है हमारा अच्छी तरह हमने मिक्स कर ली है। तो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और बना के खाइएगा, कैसे लगा ज़रूर कमेंट करके बताना ना भूलिएगा। साइड में बेल आइकन है, उन्हें भी प्रेस कर दे। हमारे चैनल में कई सारे समोसे हैं, नमकीन है और चिकन है, मटन है, सब कुछ जाके आप देख सकते हैं। ये देखिए धीरे धीरे आटा को हमने इस तरह कर लिया है। अभी डो लगा लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं, एकदम थोड़ा थोड़ा पानी, एक एक चम्मच करीब पानी डाल के हम इन्हें अच्छी तरह डो बना लेंगे। ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा कड़क, एकदम मुलायम सा, क्योंकि सूजी है ना वो धीरे धीरे जो पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए हम डो लगा लेते हैं अच्छी तरह। तो मैंने अभी आटा को इस तरह मैश कर लिया, थोड़ा सा ऑयल हाथ करके अभी ढक करके इनको रख देते हैं 10 से 15 मिनट रेस्ट के लिए, ताकि हमारे जो डो है अच्छी तरह एकदम सॉफ्ट बनके और मुलायम हम इस तरह गूँथ के ले लेंगे। तो चलिए 15-20 मिनट के बाद हम मिलते हैं, फिर हम फिलिंग बनाएंगे। एक चम्मच ऑयल डाल के हमने इसे पीनट को रख दिया भूनने के लिए। अभी 5 से 7 मिनट लगेंगे इन्हें भूनने के लिए, क्योंकि हमने डीप फ्राई नहीं किया। डीप फ्राई तो 2 मिनट में हो सकता है, लेकिन हमने इस तरह सौटे कर लेंगे, धीरे धीरे भून लेंगे और थोड़ा सा दरदरा सा कूट लेंगे इन्हें भी। तब तक हम आलू वगैरह और अदरक आलू इस तरह भून लेंगे, उनको भी कूट लेते हैं और मिर्ची को बारीक चॉप कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट मिलते हैं। तो हमारा जो पीनट है हमने भून लिया है और अभी ठंडा करके इनको दरदरा सा हम कूट लेंगे। थोड़ा सा दरदरा सा कूट के डालने से ना एक एक टुकड़ा एक एक बाइट में आता है तो अच्छा लगता है। और आप नारियल भी डाल सकते हैं। कोकोनट जो है सूखी यानी आ, नहीं तो आप कच्चा भी डाल सकते हैं, कच्चे नारियल भी अच्छा लगता है, लेकिन ज़्यादा दिन तक रुकने वाला नहीं है। समझ सके हो, जल्दी ख़त्म करना पड़ेगा। ठीक है तो चलिए हम आलू की फिलिंग बना लेते हैं, इन्हें उतार के हम कूट लेंगे। मैंने वही वाला पैन में एक कड़छी करीब डाल रखा है सरसों की ऑयल और इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन। लहसुन और प्याज बगैर भी आप बना सकते हैं, क्योंकि मैंने अभी लेटेस्ट वीडियो डाल के रखा हूँ, एक सूजी का नाश्ता बनाया तो उनमें मैंने प्याज लहसुन कुछ भी नहीं डाला, ऐसे ही सिंपल सी बनाई, बहुत ही टेस्टी था। तो आप इस तरह भी बना के बना सकते हैं, देख कर के फॉलो कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम में, फेसबुक में हमारा चैनल पे जाके आप उनमें भी फॉलो कर सकते हैं। ये देखिए, अब हम ऐड करेंगे इनमें अदरक। अदरक को मैंने ग्रेट कर लिया है, वो भी एक चम्मच करीब मैं ऐड करूँगी। अब अदरक लहसुन को अच्छी तरह हमने भून करके अब हमने ऐड कर दिए हरी मिर्ची और थोड़ा सा करी पत्ता। तो अगर आपके पास हरा धनिया है तो हरा धनिया भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह हम भून लेंगे। तो अदरक लहसुन के साथ आप समोसा बनाइए ना, बहुत ही टेस्टी लगती है। और धनिया जो साबुत कोई कोई डालते हैं, मेरे को पसंद नहीं है तो मैंने इसलिए स्किप कर डाली हूँ। तो आपको अगर पसंद है तो तो साबुत धनिया आप डाल सकते हैं। तो हम अभी क्या करेंगे, इनमें मटर को ऐड कर देंगे। कच्ची मटर मैंने एक कटोरी ले लिया, इनको भी ऐड कर देती हूँ। ये भी मसाले के साथ भून के एकदम बॉयल हो जाएगा। हल्दी नमक हम ऐड कर देते हैं अभी इसी के साथ। तो मैंने अभी नमक स्वाद अनुसार ऐड कर दूँगी और हल्दी और एक चम्मच करीब मैं कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ और नींबू की रस लास्ट में एकदम आखिर में ऐड करेंगे, या तो खटाई है तो आपकी जगह खटाई नींबू की जगह में ऐड कर सकते हैं। खटाई की जगह में आप नींबू भी ऐड कर सकते हैं और आमचूर पाउडर जो है वो भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए इन्हें हम थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं दो चार मिनट के लिए, ताकि मटर अच्छी तरह पक जाए। तो मटर हमारा एकदम सॉफ्ट हो गई है। हम अभी क्या करेंगे, आलू को मैंने बारीक काट लिया एकदम से, तो इन्हें ऐड कर देते हैं अभी।
बाकी नमक थोड़ा सा हम काला नमक मिलाएँगे क्योंकि नमक थोड़ा कम है और काले नमक जो मिलाते हैं ना, टेस्ट दुगना हो जाती है इसमें तो आप ज़रूर मिलाइएगा। जी हाँ आपने सही सुने हैं, काला नमक बहुत ही सब्ज़ी को इन्हांस कर देता है और अच्छा लगता है टेस्ट। तो मैंने आधी चम्मच करीब काला नमक ऐड कर दिया है। अभी आलू को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। पीनट को भी मैंने इस तरह एकदम दरदरा सा कूट लिया है। जब हम फिलिंग टॉपिंग डालेंगे ना, तब हम ऐड करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट। तो हमने ज़रा सा नाम के लिए गरम मसाला पाउडर ऐड कर दी और थोड़ा सा काली मिर्ची पिसी हुई घर की है, हैवी स्ट्रॉन्ग है। और नींबू की जूस हम आमचूर की जगह में नींबू की जूस ऐड कर दिए हैं। तो इन्हें मिला लेंगे और फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, क्योंकि नींबू पकने के बाद ना कड़वा हो जाती है। और थोड़ा सा हम देसी घी इनमें ऐड कर रहे हैं ताकि खुशबूदार बने, अच्छी बने। तो दोस्तों हमने टॉपिंग बना लिया है और हमारा जो पीनट को मैंने दरदरा सा कूट लिया था, अब इस वक्त हम मिला देंगे ताकि ज़्यादा सॉफ्ट ना हो, इसलिए मैंने पहले नहीं मिलाया। अब हम चेक करते हैं हमारे डो को, पंद्रह से बीस मिनट हो गया है। हम इनको अभी अच्छी तरह एक बार और मसल लेंगे थोड़ा सा ऑयल हाथ करके। तो चलिए दोस्तों, हमने Mat Samosa के लिए एक लोई लिया। जैसे रोटी बनाते हैं उससे भी थोड़ा बड़ा लेना पड़ेगा लोई को, या पेड़े जो भी कहते हैं आप। तो इसका जो एक्स्ट्रा पीछे से इसको काट देंगे इस तरह बिल्कुल, ठीक है। फिर बीचों बीच इस तरह हम काट लेंगे और इस तरह हम इनको इनको इस तरह रख लेंगे, ठीक। फिर हम दूसरे वाली जो आटा लो वो है हमने इस तरह रख दिए हैं। फिर हम थोड़ा सा मैदा है ना तो थोड़ा सा ऐसे हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम थोड़ा सा फिलिंग डालेंगे इनमें और इस तरह हम एक के ऊपर एक इस तरह रख देंगे और थोड़ा सा नाइफ एक लेंगे तो हम इस तरह काट लेंगे। थोड़ा सा पानी में ना आप नाइफ का किनारों को छू लीजिएगा ताकि नाइफ में चिपक के आटा ना रह जाए। वैसे तो आटा मैदा नहीं रहते हैं ऐसे, फिर भी मैं कह रही हूँ तो हम एक एक पोर्शन लेंगे इस तरह और थोड़ा सा वाटर में टच करेंगे और एक एक करके इस तरह हम Mat Samosa बनाते जाएंगे। आप मैदा का जो ग्लू वो भी बना सकते हैं, जो चिपकाने के लिए जो आपको और भी आसान रहेगा। तो इस तरह हम देख सकते हैं आप बना रहे हैं। बहुत इजी है और बनाने में भी बहुत मज़ा आती है और खाने में तो बहुत ही मज़ा आता है। आप बना के ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा, अगर अच्छा लगे तो क्या करना है आपको पता है। तो चलिए देर ना करते हुए हम इस तरह तीन चार पीस बना के अभी हम डीप फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई चाहे आप किसी में भी कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए वनस्पति घी में, देसी घी में, रिफाइंड ऑयल में, जैसे आपको आसानी हो, खाने में मज़ा आए तो आप इस तरह बना करके या तो इस तरह बना के आप स्टोर भी कर सकते हैं। स्टोर करने में भी कभी भी आप निकाल के आप खा सकते हैं डीप फ्राई करके तुरंत। तो चलिए एक एक करके हम बना लेते हैं सारे ऐसे। मैंने दूसरा भी बना के आपको दिखा देती हूँ। इस तरह रोटी की तरह, पराठा की तरह बना लेना है और जितना बड़ी और पतली बना सकते हैं आप, आपके हिसाब से देख लीजिएगा। और फिर हम किनारों को काट के और फिफ्टी फिफ्टी कर लेंगे। फिर उसके बाद हम टफिंग डाल के और बना लेंगे। बनाने में Mat Samosa ना बहुत ही इजी है। वैसे भी प्लेन समोसा, पेटीज कुछ भी बनाइए ना, बहुत मज़ा आता है बनाने में, खाने में तो और दुगना मज़ा आती है। तो चलिए हो गया हमारा ये जो रोटी। तो इस तरह हम चारों ओर काट लेंगे।
काट के इन्हें फेंकना भी नहीं, जो डो है ना आपका उसी में आप दबा के रख दीजिएगा। तो नेक्स्ट बार जब लेंगे लोई तो वो काम आ जाएगा आपका। तो इसमें हम इस तरह बीच में काट लिए और थोड़ा सा हम फैला लेते हैं इस तरह। इस तरह एकदम सेम तरीके से दूसरा भी कर लेते हैं। तो हमने सेम तरीक़ा से रख लिया हमारा जो आटे की लोई को बेल के रोटी की तरह बना लिया। सेम तरीक़ा से आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक साइड में से हम इस तरह उठा लिया और दूसरी साइड में भी हम इस तरह उठा लेंगे और थोड़ा सा किनारों में हम पानी टच करते जाएंगे इस तरह, ताकि अच्छी तरह। और इस तरह हम Mat Samosa बनाते जाएंगे। आप भी ज़रूर बनाइएगा, खूब मज़ा आता है बनाने में। ये देखिए, ये देखिए हमने दूसरा, तीसरा, चौथा भी बना लिया। और इस तरह से हम अभी घी में ड्राई डीप फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो एयर फ्राई में भी कर सकते हैं और नहीं तो आप ओवन में भी कर सकते हैं अगर डीप फ्राई वाला नहीं खाने हैं। ये देखिए इतना अच्छा आ रहा है ना। तो मैंने यहाँ पर वनस्पति घी रख दिया एक कढ़ाई में और जब तक ऑयल गर्म हो जाता है तब हम ऐड करते हैं समोसे। तो आप देख सकते हैं समोसा हमारा एकदम रेडी है। एकदम स्लो फ्लेम में इन्हें बनाना पड़ता है और जितना स्लो फ्लेम में आप बनाएंगे ना तो अंदर से सेकेंगी और एकदम खस्ता समोसा बनके तैयार हो जाएगा। पंद्रह बीस दिन तक पड़ा भी रहेगा आपका, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी और दो चार मिनट में हम इन्हें डिश आउट कर लेते हैं। फिर हम दोबारा दूसरी बैच भी हम सेम तरीक़ा से इस तरह बना लेंगे, ठीक है।
फिर हम प्लेट करते हैं। ओके, तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। ये देखिए कितना अच्छी तरह हमने Mat Samosa बना के रेडी कर लिए, चाय के साथ, केचप के साथ, धनिया की चटनी के साथ। मज़ा लीजिए और खाइए। हमारा वीडियो देखने के लिए, कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, bye bye. मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।